सो वाट इस डिवॉप्स वो समझेंगे ए सेसन के अंदर डिवॉप्स क्या है तो डिफिनेशन से स्टार्ट करते हैं डिवॉप्स इस सेट अफ प्रैक्टिस यह अपने इस पर विकिपिडिया है लेकिन बहुत सरे डिफिनेशन अवेलेबले मार्केट के अंदर बट आपको लेमिन लेंगुजें बताओ तो डिवॉप्स क्या है डिवॉप्स एक प्रैक्टिस है जो आपका प्रॉब्लम सौल करती है तो कैसे प्रॉब्लम सौल करती है तो जिसे फास्ट प्रॉब्लम में यह था कि मैं फास्ट डिलेवरी सौप्ट्वर नहीं दे सकता इंटिगेट करो आपका development and information technology operation means कि development team and operation team development team के अंदर क्या आता है कि development team के अंदर आपके development team आती है Qo team आती है operation team में क्या आता है जहां पर आपका IT operations रहते हैं जब कि आपका build बना हुआ जो deploy करने का काम रहता है जो IT संबालती थी तो इन दोनों टीम को इंटिगेट किया है यहाँ पर बोलता है कि devops practice improve करने है कि यह सारी चीजों को single line में काम हो इसी को बोलते है devops simple है next कुछ और definition देखते है कि devops is a culture which promote collaboration between the development and operation team जैसे मैंने बोला कि दो टीम को collaboration करते है क्यों collaboration की जरूत है कि deploy fast code in a production automatically test and deploy हो जाए and repetitively deploy हो जाए तो यह तीन चीज आप देख सकते हैं यहाँ भी definition के अंदर clear हो रहे है कि collaboration की है development team in operation team के between पर क्यों कि fast code को production में deploy करना है automatically करना है और repetitively भी करना है बनले एक ऐसा रास्ता बाने जिससे वो मैं हर बार कर सकू every change के लिए कर सकू the devops world devops is a combination of two words there is a development and operation the next definition के आप देख देख सेट प्रक्राक्टिस that automatic the process between software development and IT team in order that they can build test release software faster and more reliable यह definition में क्या बोल है कि जहाँ पर combination किसको किया कि automated process बना है किसके लिए software development team के लिए IT operation team के लिए क्यों कि मुझे fast build करना है test करना है और software को release करना है reliably मलब हर हर चीज के लिए common चीज समझ सकते हो कि हर चीज हर definition के अंदर एक चीज है कि collaboration करना है development team and operation team के between क्यों करना है कि fast delivery के रहे और sound quality होने गए अभी कैसे कर सकते तो उसके अंदर यहां पही आंसर मिलगा है कि automatically भी करना है तो automatically कैसे कर सकते कि मेरा हर build different रहता था पहले टीम में एसा था कि development team different build काम करती थी testing team different build करती थी and test deploy करने के बाद IT team कुछ और deployment करने के लिए ट्राइ करती थी क्योंकि तीनों के लिए build different था क्योंकि तीनों integrate वे में नहीं काम करते थे code common था बट प्रोसेस सबकी अलग थी DevOps ने क्या बलग भी सबकी प्रोसेस अलग मत रखो एक ही process रखो and जो development build बनता है वह ही क्या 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 करेंगे हैं तो कैसे करते हैं वो समझते हैं तो plan जब होता है कोडिंग होता है उसके बाद build create होता है build create के बाद एक automated system होती है जो deploy करती है तो यहां पर continuous integration फंडा आता है continuous integration के लिए बहुत सारे tool available market में बांबू है अल्टाइशन का Jenkins बहुत ही popular यहां पर integration के लिए एंड वो integrate करता है आपका build को create करता है आपका build system and deploy करता है तो यहां पर इंटीकेट कर सकते हो जैंकीस हम डिटेल में देखेंगे बट इसको यह इंटीकेशन करने में help होता है एक टूल है फिर डिपलोई करता है डिपलोई करने के बाद वो operation आईटी वाले रहते हैं यहां से फास्ट फिडवेक मिलता है जो फिडवेक आता है यहां से फिर से उसको प्लान में लेके फिर बिल्ड कर सकते हैं तो मतलब क्य सब्सक्राइब रहुँक्राइब और जो इंटीकेशन बीटूइन फिडवेक साइकल है और कि इंटीकेशन बीटूटेशन बीटूइन देपलोई यह नहीं था तो यहां पर जकींश फोलिछ करती है। यहां से डिवाप्स पिक्चर नाया है तो फिर्स्ट बेनिफिट करो उसको integrate करो and once you done की आप उसको डिपलोए करो तो यहां से आप की निकाल सकते हो कस्टमर को देसके आपका प्रोड़क्त और फास आपको तो प्रॉपर देख सकते हो एंड जो प्रॉसेस है यहां पर इंटीकेशन की जिसे कि हर कमिट पर बीट जनेट हो तो आपको पता दिल जाएगा कि मेरा कमिट पास कर रहा है कि नहीं कर तो फिडबेक साइकल बहुत फास्ट है इसके लिए फेल्वेर बहुत कम आ सकते हैं सब्सक्राइब कर सकता हूं कुछ भी प्रोब्लम में अफोर्ट प्रोसेस और रिकावरी इन इवेंट आप नियू रिलीज क्रेसिंग डिसेब्लिंग दे करन्ट सिस्टम जैसे मैंने बोला कि अगर कोई स्पेसिपिक रिलीज आपका प्रोब्लम कर रहा है तो आपको लास् सब्सक्राइब करने में प्रोब्लम लगता था तो मैं आइडेंटिफाइब करू उसको फिक्स करो वही टाइम बहुत लंबा होता था यहां पहले मैं क्या करूंगा कि मैं लास्ट जो वर्किंग रिलेस का उसको कस्टमर को डिपले कर दूंगा कुछ नया में रिलीज करूंगा कर दो आपको उसको रेगुलर कुछ नया देना पड़ेगा तो कस्टमर का जो रिक्वाइंट है कि मुझे एवरी टाम है इनुट नया में रिलीज करूंगा नया रिलीज शॉर्टर साइकल से यहां पे आप यह देवस्ट प्रसेश से कर सकते हों और आपको एक्जामपल जैसे के आप मोबाल अप्लिकेशन यूज कर रहे तो उसके अंदर आप देख सकते हों कि एवरी वीक और एवरी टू थीडिस आपको कुछ नया पेच मिलता है इसके लिए बहुत इंप्रूव होता है रिस्क बहुत ख़म हो गया क्योंकि आपकी अपरेटाबलिटी पूरी एक साइकल में आ गई है जहां से आपको पता है कि in case कोई issue है तो आपको how to identify मतलब किसके code से कोई issue है आप उसको immediately identify करके fix कर चकते हो तो reduce risk आपका कम हो गया आपकी जो life cycle है product की वो fast हो गई जहां से आपको fast feedback मिलता है customer का तो devops कैसे काम करता है पहले समझ लेते हमने समझ लिया कि devops क्या है devops काम कैसे करता है उसके benefits क्या है तो एक quick recap कर लेते है कि devops process है जो आपको problem fix करती है problem क्या था कि मेरा fast delivery नहीं हो रहा था problem क्या था मेरा uniqueness of process नहीं था problem क्या था मेरा quality issue था तो यह सारे issues devops process स्वाल होते हैं यह क्या किया कि collaboration किया बीट्वीन developer and operation developer and other team तो fast move कर सकते हो काम कैसे करता है integration process इंप्रोव किया and integration for the feedback process इंप्रोव किया तो fast integrate कर सकते हो and fast आपको feedback मिलता है benefits इसके speed है, predictability है, reproduciability है, maintainability है, rapid delivery कर सकते हो, market का need है and quality तो इस सारे उसके core benefits है